कैसे हैं आप सब एक बार फिश से आप सब का स्वागत है केवी कॉलेज की ऑनलाइन क्लास में मैं हूँ बरत कुमार और आप जानते हैं हम पढ़ेगे यह पे पॉलिटिकल साइंस पॉलिटिकल साइंस में आपको बढ़ा देते हैं कि यहां पे हम भी थर्डियर के लिए आप बढने वाले हैं और इसमें भी फेपर 15 जो पर हैं अंतराष्टिय राजनीदि स्मन उसके वारे में जानने वाले हैं और यहां पी प्ड़ाप जो पड़ा धा यानि इसवे पीछले वाला वीडियो हैं उसी का सेकेंडा पार्ट पार्ट में आज हम पड़ेंगए य uponवाद सब्सक्राइब करेंगे तो नहीं देख लीजिएगा और हम बढ़ते आगे इससे पहले द्यान रखें प्रस्टनली मेरे टाइस चैनल पर भी आना चाहते हैं यानि जो पॉल्डिकल से लेटेड और कोई इश्यू है तो जरूर में यूट्यूब क्लास से भी जूड़ चकते हैं अधर्वाइज कॉलेज की क्लास है यहीं पर कंटीनियू रहेगी तो यहां पे आप जूड़ चकते हैं जो जाना मैं आपको उड़ा रहता हैं कि जो आधर्वाइज की इधर्वाइज बंग के तौर पिर यस संभन बनाने की गुंजाइस रखता था बिर वो में हम देखा था था यदि के यरफबाती उपगम तो अंथ्राष्टी सम्मंध को अधैन करने का यह एक द्रश्टि कॉन नजरिया है। जिसको हम कहते हैं वास्तविक वास्तविक द्रश्टि कॉन सोट में इसको पूरा कर लेते तो यह आजएगा वास्तविक क्या है यानी बर्तमान जो सब्सक्राशन समझने का रियलेटी एक तो वह था ना कि थोड़ा कालपनिक होता एक उताय एक्षुल रियलेटी क्या है उसको देखते हो क्या आजन करना है तो आज हम यतार्थवादी उपागम को जानने वाले हैं अब यतार्वादी उपागम को हम बहुत अच्छी से समझने वाले हैं तो इसमें मेग्यावली के जो विच्छार है वो भी ज्यादा important है एक तोर पर अगर मैं बात करतू करें तो यह कहता है कि आज के समय अंतराश्टिय इस तर पर देश क्या चाते हैं देश क्या साते हैं वो चीज पए गौर करने को यह कह रहा है एसा नहीं कि सही देश सांती यहीं संगर्ष को इसके अंतरकत मैंत्मर्द रिया गया है हैं तो इसके कुछ इंपोर्टन चीज़ जो मैं आपको बताना चाहूंगा यतादवार्दी दस्तिकॉण की तह में मूल मानिता है राष्टों के विरूद और शंगर्ष किसन किसी रूप में सदिव बना रहता है बिल्कुल देखो अगर शक्ति दो देश या अंतराश्टी इस्तर पर जो देश सक्ति साली होना साथ वो जानता है उसको पता है दूसरों से बढ़िया होने तो यहीं बात यह राष्ट इक्षक्ति संपन्राष्ट होने की गुणजाईस रखता है इसी को ध्यान में रखते हुए यतादवाद के अनुसार राष्ट की सक्ति का विकास है ठीक है ना यानि यहां पर सिंपल सी एक बर्ड में ध्यान रखेंगी कि यतादवादी दस्ति कौन जो मानने वाले वो छाते हैं राज्य शक्ति में राष्टीत है यानि शक्ति या पर मूल तत्व क्या है शक्ति प्राप्त करना क्योंकि दो हर दो देसे वो परतिस प्रदात्मक के रूप में कि मैं इससे आगे जाओं कोई देश को सक्सम बना सकता है यह तो आप भी जानते कुछ सक्सम होता है सक्ति शाली होता है तो अपना जीवन यापन अच्छे से कर सकता है तो वही चीज यहां पर आती है कि अंतराष्टी राजनीती में अंतराष्टी राजनीती के अगर हम संबंद को समझना चाहते हैं तो हमें यतार्त वादी उपागम को समझना होगा किसको समझना होगा यत ऑफ यह कैसे बनेंगे तो वही तो आगे बढ़ाते हैं देखे हैं तो यहां पाधि उपागम के अंद्रगत राष्ट की यह हम कहें कि एक राष्ट राष्ट यानि एक राजिय तो राष्ट का विकास करना है क्या है तो विकास करना है तो विकास कब होगा जब उसके पास सक्ति होगी क्या होगी सक्ति तो राष्ट निर्मान राष्ट विकास के लिए सक्ति शंगर्स रहे गा ही रहे यहां पर कहा गया है निक्स आगे जब हम पड़े तो इसमें बात आती है कि राश्ट के हितों को पूरा करने के एक मात्र लक्षे राष्ट जैसे मां लेजे भारत अब भारत के जो लक्षे हैं उसको पूरा करना है तो उसके लिए उसके सक्ती संपन तो बनना होगा हर शित्र कहलाता है यतार्दवार्द दस्टिकॉन तो अंतराष्टि इस्तर पर भी हमें विभिन देशों के मद्य समन्द को समझने के लिए यह उपागम कामाता है यह दिस्टिकॉन कामाता है आगे और जानते हैं तो देखिए यतार्दवार्द के इनुसार जो इंपोर्टन दार पे नहीं बिल्कुल सही बात कही है जो आदर्सवादी उपागम तो कहता है कि राष्ट रित में हमें वीदेश नेती बनानी है तो लोगों की भावनाओं नयतिकताओं और उनके आदर्सों को ध्यान रखना चाहिए लेकिन क्या इससे क्या होगा इस यह के आशारत डाले सकती शंगर्स और सकती के बलपरी में आगे बढ़ सकते कोरे सांथी के जया नयतिकता को ध्यान में रखकर हम देश का ल्यान नहीं कर सकते डेश की कल्यान करने के लिए विए तरश सक्ति संपन बनना जरूरी है तभी यह कहना कि एक विदेस नीति को बनाने के लिए जो यत सब्सक्राश्टी समन्द का मूल भूत नियम मानते हैं क्या मानते हैं शक्ति की राजनिती यह मूल में हैं यह इसका एक कहते हैं कि मूल आदार है मुलादाग, सक्ति की राजनिती, ये इसका एक ध्य है, और सिदान्द कार भी चाहते हैं कि राजनिती वो सक्ति संपन होनी चीए, इसको आगे बढ़ाते हैं, और हम ध्यान देते हैं, कि सक्ति ही ऐसा तत्व हैं, जिसके माध्यम से अंतराष्टी संबंदों का विशलेशन कि हैं, यानि अंतराष्टी राजनिती को, विशलेशन का आधार, समझा आरान क्या है, सक्ति, सक्ति ही एक ऐसा तत्व है, जो अंतराष्टी संबंदों के विशलेशन का आधार है, यह कौन सा उपागम है, यतार्थवादी उपागम है, यतार्थवादी उपागम है, यतार्थवादी उपागम के अंतराष्टी संबंदों को समझने का, जो यह दश्टी कौन है, यतार्थवादी उपागम, इसका किन विद्वानों ने समर्तन किया है, किन विद्वानों जो यतातवादी दस्टी कॉन को अपनाते हैं जॉर्ज कैनन, राइनॉल नेबूर, जॉर्ज सवरेशन बर्ग, डॉक्टर हैंडरी किसिंजर और हांस मारगें था हूं एक मैं नाम यहां पर नोट करूगा जो जरूरी है वर्ड में थोड़ा कनपीजन है कि वर्ड क्या लिका हुआ है यहाँ पर थोड़ा कनपीजन हुआ जाएगा मारगें था हूए क्या लिका हुआ है मारगें था हूँ है ये ठीक है तो ये आप ध्यान रखेए ये जो विद्वान है ये श्पेशली जुड़ा हुआ है यतार्थ वाह को से जुड़ा हुआ है यतार्थवाहर दूर्सय नाम याद न UH जी रहे लेकिन आप और इन विद्वानों का मानना है जैसे कि होंस मार्गेंताओं का मानना है कि अंतराष्टी सम्वंदों की कुझी रास्ट ही थे इसके according जैसे मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है तीके यह ज़्यार दिजीए यहाँ पर इसके according का है वापिस मैं यह लाइन दोरा देता हूं ताकि आपको क्लियर रहे हूं स्मार्गें ताउन वो इसके अनुसरा करने माले विद्वान कहते हैं कि अंतराष्टी संबंदों की कुझी इसके अकॉर्डिंग अंतराष्टी संबंदों किसकी यहां पर लिख देते हैं अंतराष्टी समंदों की कुंजी क्या है राश्ठीत इसके अकॉर्डिंग राश्ठीत यह कह रहा कि हर अंत्राश्ठीय समंदों का एक ही उदेश्य है लक्ष है या की है वो क्या है राश्ठीत तो यह जो राश्ठीत है यह कुंजी है यह किसके जरिये सपल होगी यहां पर यही लाइन कही गई हैं तो यह राष्ठ हीद हैं और जिसके लिए राष्ठ हीद की अंतरगत्र जो तत्वाद सामिल होता है वह शक्ति क्योंकि आज के समय अगर हम देखें एक राष्ठ का विकास और हम भला तभी करेंगे जब हम दूसरे देशों के मुकामले सक्ति संपन हो आर्थिक सामाजिक राजदितिक स्यानिक किसी भी स्तर पर हो हमें सक्ति संपन बनना होगा ठीके तो इसी संदर में महांगर्थावनिक सब्सक्ति न्तराश्टि संवंद्स सब्सका में और यहां रहायं के मैं जो आपको आपको एक्समें किया मैं यह है यथादवादी उपागम ठीके अब अब बात यह आती है कि एक हमेशा सही नहीं होता है या एक हमेशा गलत नहीं होता है क्योंकि एक सिक्क्य के बहुत important class हैं और इस class को miss मत करिएगा अगर आपका कोई दूसरा काम है बिल्कुल होगा लेकिन फिर भी ये class आप reminder रखें तो अब हमें इसके समाल उसना करते हैं समाल उसना का मतलब ऐसे बताया है कि कुछ समानता है कुछ अच्छायों के साथ उसकी क्या कमी है उस विदी की उस विशाधराओ की तो वह हम यह पर देखने वाले तो जैसा कि हमने यह पर जाना है उस को माहन वाले जो विदवान हैं उनके अंतराष्टि समंदों को आदर्सवाधी क्लपनावादी प्रयावंट से लएह ज़ो को इससे पहले आदर्सवाधी उपागमता आधर्सवाधी सहांति नेतिक्ता अपना पन अपन और भाहनात्मक पहले वह ज्यादा जोग देता था लेकिन यहां पर आगे बढ़ने के लिए जैसे मान लेके बिजनस क्या मानते हैं हम मान लेके बिजनस जो आपका बिजनस कुछ करने चोच रहे हो या घर पे या कोई परेंस करते हैं तो वह नैतिकता और भावनात्मक पहलू को मैत्वा देंगे या एक डूसरे से टकर लेके आगे बढ़ना चाहेंगे तो यहां पर आप समझ के होंगे कि सिरफ आदर्सवादी होना ही प्रयापत नहीं है वर्तमान दर्श्री कौन को अखरबन देखें तो हमें दूसरे को मुकाबले कापी अच्छा होना पड़ेगा तब ही हम बैतर हो सकते हैं तो इसलिए सकती तत् सकती ही सब कुछ है लेकिन यहां पर कमी यह आती है कि सकती यह जो सत्था कोютсяं के अंतिम रूप में सर्व में यहां आदर्सक्रुप से ही हम आगे नहीं बढ़ सकते तो यहाँ पर यही कम्या आती है कि यह विचाह सिर्फ एक पक्स पर जोड़ देता है दूसरा पॉइंट यतादवादी उपागमे कहीं अर्शंगतिया है यानि कम्या है जैसे शक्ति अत्वा सत्ता की प्रिभासा करना कटी नहीं कि शक्ति किस तत्व को जादा मैतो जाए कि कितनी होनी सिह इसका मापन क्या होगा ये तत्व याँ पर मौटव है और इसकी कम्या याँ याँ खलती है तो शक्ती तत्व का मापन संभाव नहीं ठीक है समझ में आ रहा है ठरड़ पॉंटबर हम बात करें तो यतादवादी शक्ति संगर के स्वाइत को श्विकार करता ह और अंतराश्टी संबंदों में साधन उदेशी जैसे प्रश्टों के परती उदाशी ने तो यहां पे सक्ति को इसता ही बनाना चाहता लेकिन लेकिन यहां पे जो जरूरी तत्व हैं वो यह हैं कि अंतराश्टी संबंदों के अंतराश्टी संबंदों को साधने के लिए साइलेंट प्रतित होता है यतादवादी उबागंगा ध्याय राष्ट्र सक्ति का प्रसार मात्र था और इसकी नीती इस राष्ट्र विरोधी समझी जा सकती है यानि बार बार शक्ति तत्व को करेगा तो सक्ति का संगर्ष सुरू हो जाएगा संगर्ष और सक्ति संगर्ष ह परक कि तो यह कहती है उपके तो यह इसकी समाहर लोश्टना की अवुझ थे लिशन करने कि is वहाहता यताज़वादि को आधरसवादि अगर आपने पिसला वीडियो बाइशाचन से नहीं देका हैं तो यह वीडियो में आपको दोनों का comparison करके हम पढ़ेंगे ताकि समझ में आ जाएगा ठीक है तो हम comparison करते हैं इस सीज़ का ताकि आपको बढ़िया समझ में आ जाएगा दोनों विचार और दोनों की कमियों के बारे में अब अब बनाम यह नी इसके मुगाबले क्या सही है हमें कौन सा तरीका है कौन सा दृष्टी को अपना ना है अंतरा से समझ को बहतर समझने के लिए हम किस दृष्टी को ज़्यादा मैं आधर्षवादी उपागम को यह यही मैं आपको यहां पेस समझाने का प्रयाज करूं कि ज्यान देना है कि यतार्ष्वादी उपागम है यतार्ष्वादी उपागम है यास कंड्र मीदु क्या है ये किस तत्वपर ज्यादा एक नहीं पर आपको बताया था यह यह तर wr शक्ति पर यह मैं सथितर पैंपे जोड़ देता है is असा औरिखृ कि समझ्चाओं को लेकर यह जुझता भी है तो यहां पर द्ध्यानिक्ता सक्टी तत्व मूलत उत्य होता है तिक राधर्स भाधि जो उपागम है अगर आध्रशाथिंट उपागम के बात करें तो आदरसाली उपागम में क्या होता है नयतिकता बहर ज़ादा जोर दिया जाता है नयतिकता सयोग कहने का मतलब है कि अंतराष्टी समंधों को समझने के लिए सिर्फ सक्ति तत्व ही जरूरी नहीं है हमें कभी कभा नयतिकता वा सयोग की बात भी जरूरी है क्योंकि यह तो दोनों के भी सम्केरिज्टी करें तो आप वोचीज आपको ध्यान रखना है इस तरह से आधिरसवाद के आदार पर बनी नीतिया अंतराष्टी और सांथी की पक्ष्वत होती है नंतराष्टी आदार पर हम मान लें कि हमें अंतराष्टी संबंदों को बनाना एक बिज तो देता है तो इसलिए अगर मैं आपको बताऊं कि कौन सा तरीका बैरतर रहता है तो दोनों का समन्वे दोनों क्या समन्वे जरूरी है समझ में आ रहा ना मैं क्या बता रहा हूं हमें ना तो शिरफ पूरी यतादवादी उपागम को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर आप ध्यान दिजिए टिए कि कौनूचे तरव को किस तरसे इसक को प्लानिंग में बना दिया जायET जो है एक को मैतीनि दियाजासकता हम इन दोनों के मिले जोले मैत्व को को समन्वे को मैत्वर दिया है इसी तरह से क्विंच राइट जैसे विद्वान जो है क्विंच राइट ने विजेस निती निर्मान के लिए दोनों द श्रीकर cap को महत्मद दिया है बिलकुल ज्मनरा क्विंच सी राइट मुहदे ने का हैं कि दोनों दश्ट्री कोड़ों का संबन्वे जरूरी है एक अंतराष्टे संबन्दों को अच्छे से बनाने के लिए इस तरह से जोर्ज कैनन ने भी यतार्थवाद के साथ-साथ आदर्सवादी उपागम के मद्यस सामज्य से बैता हैं तो कापी विद्वानों ने बड़े वि अपना करें हम नैतिकता को लेकर बैटें तो हमारे आद में कुछ नहीं आएगा हमें निरासा मिलेगी ठीक है और अगर सिर्फ यतारवादी उपागम को लेकर हम चले तो संक्ति संगर्ष जैसा विचार और अंतराष्टी राज़िते में हर बार संगर्ष की स्थति देखी जाएगे तो इस तरह से जो सबसे बड़िया रिजन ही वो यह है समनवे हमें दोनों उपागम को सामिल रते हुए उपयोग में लाना से लेकिन कब कोई सा लाना है यह जानिया तो यहां पर मैं आपको बदता हूं कि सांती अलबकालिक उदेश्य भी हैं दिदकालिक प्रवादी उपागम को भी सिंतित में डाला यानि बरतमान में जो शस्त्री करन बढ़ रहा है इसे दोनाव विचारदाराएं पर आती है इस तरह से यतारवादी उपागम और अध्रश्वादी उपागम इन दोनों की कम्यों को दूर करने का तरीका है कि हम क्या करें स्टोय याकुर्ण है तो यह ठाजनितिक यतारवादी की तत्याय मुल्ग अंत्रड़्पुति सात्ता राजनिति क्या और मिद्ध मांता हैं यहां पर ध्यान रखे वह कि इसके दौर पर बनी जो नित्या है वह अल्बकालिन रही हो ठीप क्या दिए अल्बकालीन धी जाती आधाल पर ना कूंett और पर इसको यह और भी अरभिश्य स्जक्षा बनाने के लिएवी बनाते हैं वाई आतिस आएंगे तो हमारा जो काम है वो लंबे समय तक सपल होता जाएगा और यतारवादी उपागम तो यह स्वाट टाइम के लिए कि हमें कहां पर सक्ति प्रदसन करना है और कहां पर मितरता सयोग करना है तो इस तरह से चयर कर चयर कर कि कंबरना ह। इस वीडियो से संब्दित जोब तुमरी से आपको यह सबसे कर सकते हैं वह सब delegates कर सकते हैं टिक है ना और मुझे प्रस्टनलिज दूरने के लिए आप मेरे सेनल पर विजिट कर सकते हैं जिसका नाम me and my YouTube class टिक है अब मिलते हैं next video में तब तक के लिए thank you and have a nice day